Audio Jungle. Audio Jungle.
लोकसभा चुनाव 2019 में बीजेपी की धमाकेदार जीत के बाद शत्रुघ्न सिन्हा का भी अब मन डोलने लगा है। पति पत्नी दोनों की हार के बाद शत्रुघ्न सिन्हा ने एक ट्वीट किया है। इस ट्वीट के बाद अंदाजा लगाया जा रहा है कि शत्रुघ्न सिन्हा को अब अफसोस होने लगा है। पिछले कई सालों से मोदी और अमित शाह की प्रखर आलोचक रहे शत्रुघ्न सिन्हा अब अचानक उनके प्रशंसक कैसे बन सकते हैं। उन्होंने ट्वीट कर अब दोनों नेताओं की तारीफ करते हुए जीत को ग्रेट बताते हुए कहा है कि ये एनडीए की जीत है और narendra modi की जीत है। वहीं अपने खिलाफ पटना साहिब से जीते बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद को भी उन्होंने पारिवारिक मित्र बताते हुए कहा उनकी जीत एक तरह से सभी की जीत है। आपको बता दें कि शत्रुघ्न सिन्हा लगातार बीजेपी को बस दो लोगों की पार्टी बताकर बीजेपी की आलोचना करते थे। उन्होंने अमित शाह को बेहतरीन रणनीतिकार करार देते हुए उनकी तारीफ की है इस बार, और लोकसभा चुनाव में जीत को लेकर अपने बधाई संदेश में शत्रुघ्न सिन्हा ने ट्वीट कर कहा, आदरणीय प्रधानमंत्री narendra modi, मास्टर रणनीतिकार अमित शाह और विशेष रूप से हमारे पारिवारिक मित्र रविशंकर प्रसाद को भारी जीत के लिए बधाई देता हूं। यह उस पार्टी के जश्न का वक्त है जो हाल तक मेरी भी थी। मैं सभी को तहे दिल से सलाम करता हूं। साथ ही साथ उन्होंने बधाई संदेश इस देश की जनता को भी दिया है। आपको बता दें कि अपने असूलों का हवाला देते हुए शत्रुघ्न सिन्हा भाजपा छोड़कर कांग्रेस में आए और उसी के टिकट से पटना साहिब से चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन भाजपा के नेता रविशंकर प्रसाद ने उन्हें बहुत बुरी तरह से हरा दिया। लोकसभा चुनाव में हार के बाद इससे पहले शत्रुघ्न सिन्हा ने एक न्यूज एजेंसी से चुनाव में खेल होने की बात भी कही थी और कहा था कि उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में हुए लोकसभा चुनाव के दौरान बड़े पैमाने पर खेल हुआ है, लेकिन यह भी कहा था कि इन सब बातों के लिए यह सही वक्त नहीं है। चुनाव से पूर्व भी शत्रुघ्न सिन्हा भाजपा से खासे नाराज थे। खासतौर पे बात की जाए तो narendra modi की जो बड़ी कुछ उपलब्धियां थी उनको लगातार वो छोटा करके गिनाते रहते थे। हालांकि अब जब वो कांग्रेस की तरफ से चुनाव लड़कर बुरी तरह से हार चुके हैं, उसी सीट से जिस सीट पर कई बार उन्होंने कांग्रेस के प्रत्याशियों को शिकस्त दी थी, ऐसे में कहीं ना कहीं शत्रुघ्न सिन्हा के बारे में ये बातें कही जाती हैं कि राजनीति में कभी भी कोई लंबे समय तक ना दोस्त होता है ना दुश्मन। ऐसे में शत्रुघ्न सिन्हा के आने वाले वक्त में किस पार्टी की तरफ होंगे ये भी अब कयास लगाने जाने लगे हैं। बने news bihar पर शत्रुघ्न सिन्हा समेत बिहार की सभी खबरें आपको सबसे पहले पहुंचाई जाएंगी। धन्यवाद।